Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए यूपी Police Constable और UP Radio Operator के लिए Hindi का इम्पोर्टेंट टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बेहद इम्पोर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन ही पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने कि अमीर खुसरो ने Hindi Hindi का भाषा के रूप में सर्वप्रथम किस अपने किस ग्रंथ में प्रयोग किया था Hindi भाषा को? तो सही आंसर हो जाएगा आपका खालिकवारी में। पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एक मनई के दुई बिटवा रहीन, ओहो महा लहुरा अपने बाप से कहिस दादा, धन मा जवन हमार हिस्सा लगात होए तबन हमका दे दो। तो आपको बताना है कि ये किस बोली का अवतरण है। तो ये अवधी बोली का अवतरण है। किस बोली का? अवधी बोली। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। ये जो आपका दिया गया अवतरण है वो किस बोली का है? अवधी बोली। नेक्स्ट क्वेश्चन के निम्नलिखित में से कौन सा स्वर नहीं है? जा एक व्यंजन का उदाहरण है जो कि चा वर्ग में देखने को मिलेगा। तालव्य व्यंजन आपको बताना है जिनका उच्चारण तालव्य से होता है। तो पूरा चा वर्ग चा छा जा झा या, ये आपका तालव्य व्यंजन कहलाते हैं। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। और हर वर्ग का पांचवा व्यंजन नासिक व्यंजन कहलाता है, इसलिए यहाँ पर देखो यहाँ नहीं लिखा। निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? उद्घाटन, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। ये एक अशुद्ध वर्तनी का शब्द है। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी आपको बताना है क्वेश्चन नंबर 44 में। बी ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा, आपका हिरण्यकशिपु। ठीक है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। दुस्साहस में उपसर्ग आपको बताना है। उपसर्ग किसी भी शब्द के आगे लगाए जाते हैं, तो दुस्साहस में दुस उपसर्ग होगा, पहला ऑप्शन करेक्ट। सजावट शब्द में प्रत्यय आपको बताना है। सजावट शब्द में आवट प्रत्यय होगा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। धातु में जोड़ने वाले बने शब्दों को क्या कहते हैं? कृदंत, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जय पराजय में कौन सा समास है?
द्वंद्व समास, पहला ऑप्शन करेक्ट। क्रोध का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है। अमरस क्रोध का पर्यायवाची शब्द है। निर्दय शब्द का विलोम शब्द क्या है? सदैव, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। उन्मीलन शब्द का विलोम शब्द क्या है? निमीलन, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। जिसे किसी वस्तु की स्पृहा ना हो, वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? निस्पृह, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित विशेष विशेषण युग्मों के लिए गलत वाक्य आपको बताना है। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? ताजी रोटी। यहाँ पर आपको बता, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब विशेष और विशेषण के लिए, अब देखो ताजी रोटी में ताजी विशेषण है और रोटी विशेष है, समझ रहे हैं? तो यहाँ पर उल्टा लिख दिया क्योंकि विशेष विशेषण बताना है, तो यहाँ पर पहले विशेषण दे दिया फिर विशेष दिया, इसलिए ये गलत हो गया। ठीक है, संज्ञा का प्रकार आपको बताना है कौन सा नहीं है संज्ञा का। व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है, जातिवाचक संज्ञा होती है, भाववाचक संज्ञा होती है, देशवाचक कोई संज्ञा नहीं होती। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। पुल्लिंग शब्द का आपको चयन करना है 55 में। सूची पत्र एक पुल्लिंग शब्द है, पहला ऑप्शन करेक्ट। एक प्रतिभा संपन्न छात्र का विशेषण क्या होगा? मेधावी, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो, चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। विशेष पद आपको बताना है। अग्नि एक विशेष पद का उदाहरण है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं, भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत गुण दोष आदि आते हैं, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। कौन सा वाक्य शुद्ध है? जो वाक्य शुद्ध है उसी का आपको चयन करना है। आइंस्टीन के पास विलक्षण बुद्धि थी, पहला ऑप्शन करेक्ट। कौन सा वाक्य शुद्ध है उसका आपको चयन करना है। चौथा ऑप्शन करेक्ट। सुरेश के लिए पत्र लिखना है, चौथा ऑप्शन करेक्ट। खेत रहना इस मुहावरे का शाब्दिक अर्थ क्या है? वीर गति को प्राप्त हो जाना, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। कपटी मित्र किस मुहावरे का सही अर्थ है? कपटी मित्र। आस्तीन का सांप, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। कभी नाव गाड़ी पर कभी गाड़ी नाव पर, इस लोकोक्ति का सही आशय क्या है?
संघर्ष होना, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रफुल्लित दास बसंत की फौज सिलीमुख भीर देवा देखावती है, उपयुक्त पंक्ति में कौन सा छंद है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा? तो देखो सबसे आसान काम होता है पहले वर्ण गिन लो, ठीक है। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, तेईस वर्ण हैं। और तेईस वर्णों वाला वर्ण कौन सा होता है? अगर बाईस से लेके छब्बीस कुछ भी वर्ण आपको दिख जाए तो सवैया छंद होता है, और तेईस वर्ण वाला होता है मालती सवैया। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। दोहे और रोले को क्रम से मिलाने पर कौन सा छंद बनता है? अगर आप दोहे और रोले को मिलाओगे तो कुंडलिया छंद बनेगा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। सर्वश्रेष्ठ रस किसे माना जाता है? तो रसों का रस किसको कहते हैं? श्रृंगार रस को, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। यहाँ पर देखो सर, अति मलिन ब्रजबानु कुमारी अदमुख रहित उरद निही चितवत ज्यों गत हारे थकित जुआरी छुटे चिकुर वदन कुम, कुमलियानो। तो आपको बताना है कि इसमें कौन सा <clears throat> रस है। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? यहाँ पर बी प्रबलंबन श्रृंगार रस होगा, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। जब आप मेरे से रस पढ़ोगे तो मैं आपको उसके प्रकार भी पढ़ाऊंगा, है ना, बहुत अच्छे से, तो आपको ये सारी चीज़ आपको समझ में आ जाएंगी। तो यहाँ पर आपका पहला दूस तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। कौन सा सर? तीसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन के निम्नलिखित में से कौन सा रस युग्म जो महाकाव्य के प्रधान रस माने जाते हैं? श्रृंगार और शांत, पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। काली पंक्ति में अलंकार आपको बताना है, काली पंक्ति, तो यहाँ पर आपका उपमा अलंकार होगा, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। हालांकि मैं आपको बता दूं, मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन जो है वो अधूरा है, क्योंकि जिसमें अलंकार पूछा है ना वो पूरा वाक्य नहीं लिखा है ना, तो ये एक अधूरा क्वेश्चन है, इसको स्टार कर लीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में पूरा करके बता दूंगा। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। बढ़िया क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी। तो इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में आप जरूर से बताइएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।